हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh state medical faculty कितने परसेंटेज वाले स्टूडेंट को मिल जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज। तो फ्रेंड्स, वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम आ चुके हैं Uttar Pradesh state medical faculty के प्रोस्पेक्टस पर, जो कि पैरामेडिकल के रिगार्डिंग आपको स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे। आप आसानी से एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। कैसे भरा जाता है इस टॉपिक पर वीडियो आ चुका है, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन दिख रहा होगा और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है कि आप कैसे step by step online application form भर सकते हैं। आप 21 नवंबर तक ही ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर पाएंगे। स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे हैं कि आखिर सर कितने परसेंटेज होनी चाहिए जिससे कि हमारा सिलेक्शन हो जाए और हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। जैसा कि काफ़ी स्टूडेंट जानते हैं जिनका पिछले साल सिलेक्शन नहीं हो पाया था या जिनका हो गया है, वो काफ़ी सारे स्टूडेंट लगातार जानते हैं कि इस चैनल के माध्यम से आपको बिल्कुल सटीक जानकारी प्रोवाइड की जाती है। तो यह देखिए, टोटल सीट आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन की गवर्नमेंट में 900 सीटें हैं, डिप्लोमा इन एक्सरे टेक्नीशियन की गवर्नमेंट छः सौ उनतालीस सीटें हैं, डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की छिहत्तर सीटें हैं, डिप्लोमा इन फार्मेसी की 300 सीटें हैं। ये सीटों की संख्या में बढ़ोतरी की गई है। लास्ट साल जब से ई डब्ल्यू एस कोटा लागू हुआ है तब से पहले यहाँ पर काफ़ी कम सीटें हुआ करती थी, लेकिन इस बार काफ़ी सीटें लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग आपकी बढ़ा दी गई हैं। तो सबसे ज़्यादा सीटों की बात करें तो डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन की हैं और उससे कम सीटें हैं डिप्लोमा इन एक्सरे टेक्नीशियन की और उससे कम है डिप्लोमा इन फार्मेसी टेक्नीशियन की यानी डी फार्मा की, और उसके बाद में सबसे कम सीटें जो हैं डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की उपलब्ध हैं Uttar Pradesh state medical faculty के अंतर्गत। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि सबसे कम किसकी सीटें हैं, तो ये देखिए डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की हैं। तो हम आपको बताने वाले हैं जितने आपके टेंथ के नंबर है प्लस ट्वेल्थ के नंबर है, दोनों आप जोड़ दीजिए टोटल, हम इस बारे में बात करने वाले हैं। तो रेडियोथेरेपी जो रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन जो स्टूडेंट करना चाहते हैं और अगर वो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर उनके नंबर टेंथ के और प्लस ट्वेल्थ के जोड़ के 180 नंबर होते जाके हैं आपके, तो आसानी से टेंथ की मेरिट प्लस ट्वेल्थ की मेरिट अगर आपकी दोनों जोड़ के 180 होती है आपकी परसेंटेज, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको आसानी से डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन का कोर्स मिल जाएगा। ओबीसी कैटेगरी के लिए ये परसेंटेज 175 से 180 के बीच में अगर आपकी परसेंटेज है तो आपको ओबीसी कैटेगरी के अंदर रेडियोथेरेपी का कोर्स मिल जाएगा। एससी कैटेगरी के 170 प्लस और एसटी कैटेगरी के लिए अगर आपके 165 या 165 से ज़्यादा नंबर है तो आपको आसानी से डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी का कोर्स मिल जाएगा। अब बात करते हैं डिप्लोमा इन फार्मेसी टेक्नीशियन की, क्योंकि सबसे ज़्यादा स्टूडेंट यही लेना चाहता है और इसमें सीटें काफ़ी कम हैं। केवल 300 सीटें हैं पूरे उत्तर प्रदेश में और डिप्लोमा इन टेक्नीशियन बहुत अच्छा कोर्स है। आप, आप इसको कर कर आप आसानी से मेडिकल स्टोर खोल सकते हैं और अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं। तो जनरल कैटेगरी से शुरुआत करते हैं। अगर जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट उनकी मेरिट टेंथ की और ट्वेल्थ की मिला के अगर 170 या 170 से ज़्यादा है तो आप आसानी से डिप्लोमा इन फार्मेसी टेक्नीशियन यानी डी फार्मा का कोर्स मिल जाएगा जनरल जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट को। ओबीसी कैटेगरी के लिए अगर आपके परसेंटेज एक सौ पैंसठ या एक सौ पैंसठ से प्लस है तो आप आसानी से पा सकते हैं। एससी कैटेगरी के लिए 160 और एसटी कैटेगरी के लिए 155 से 160 के बीच में परसेंटेज जाती है, जैसा कि लास्ट ईयर भी गई थी। अब बात करते हैं डिप्लोमा इन एक्सरे टेक्नीशियन की। एक्सरे टेक्नीशियन में छः सौ उनतालीस सीटें हैं और एक्सरे टेक्नीशियन उन स्टूडेंट को आसानी से मिल जाएगा जिनकी टेंथ और ट्वेल्थ की मेरिट मिला के 150 है और अगर जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 150 परसेंटेज वाले स्टूडेंट को आसानी से एक्सरे टेक्नीशियन का कोर्स मिल जाएगा। ओबीसी कैटेगरी के लिए 140 से 145 परसेंटेज होनी चाहिए, एससी कैटेगरी के लिए 135 से 140 और एसटी कैटेगरी के लिए अगर आपकी परसेंटेज 130 है, टेन और प्लस टू यानी टेंथ की और प्लस टेन प्लस टू को मिलाकर अगर आपकी परसेंटेज 130 है और आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको आसानी से एक्सरे टेक्नीशियन का कोर्स मिल जाएगा। और अंत में बात करते हैं लैब टेक्नीशियन की, जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है डिप्लोमा इन फार्मेसी टेक्नीशियन यानी डी फार्मा के बाद। तो एल टी यानी लैब टेक्नीशियन कोर्स उन स्टूडेंट को मिल जाएगा जिनकी परसेंटेज जर्नल अगर कैटेगरी से स्टूडेंट बिलोंग करते हैं और जिनकी परसेंटेज टेंथ की और प्लस ट्वेल्थ की मिलाकर 175 से 180 अगर है तो आपको आसानी से डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन का कोर्स मिल जाएगा। ओबीसी कैटेगरी के लिए 170 मेरिट होनी चाहिए और एससी कैटेगरी के लिए एक सौ पैंसठ से एक सौ उनहत्तर तक जा सकती है। एसटी कैटेगरी के लिए अगर आपकी 160 है तो आपको आसानी से डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन का कोर्स मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ये जितने भी हमने आपको परसेंटेज बताई है ये लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग है और बिल्कुल इस बार भी इतनी जाने वाली है, क्योंकि यूपी में परसेंटेज की कोई कमी नहीं है। जब मेरिट लिस्ट आपकी पब्लिश हो तो आप देख देख लेना, चौरानवे पचानवे आसानी से टॉप स्टूडेंट जाता है। तो इस प्रकार जितने भी परसेंटेज हमने आपको बताया वो बिल्कुल सटीक रहने वाले हैं। अगर आपकी इतनी परसेंटेज है तो आप आसानी से इसमें फॉर्म डाल सकते हैं। इस बार आपका सिलेक्शन गवर्नमेंट होने का ज़्यादा चांस है, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का इस बार ज़्यादा चांस है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण और इसमें डिले होने के कारण बहुत कम स्टूडेंट इसमें इस बार पार्टिसिपेट करने की सोच रहे हैं। तो आप आसानी से इसमें अपनी सीट ले सकते हैं गवर्नमेंट के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं के जी एम यू यानी किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी से संचालित जो हर एक विषय में आते आते सीटें उनमें कितनी परसेंटेज जाती है। वीडियो को इंतजार करिए और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching and subscribe my channel.